संसनी ओप इंडिया जग्रानुट कर लिया था लेकिन संलाइट कोलोनी क्राइन ब्रांच की टीम भी दोनों आरोपियों की एक्टिविटी और मुव्मेंट पर लगातार नजर रखे हुए थी आरोपियों ने मामला शांत समझ कर जैसे ही अपना ठिकाना बदलना चा, वैसे ही क्राइम ब्रांच की टीम ने उन्हें दबोच लिया आरोपियों की पहचान 29 वर्षिय प्रकाश व पच्चीस वर्षिय हनी रावत उर्थ बढ़ी आख के रूप में हुई है दोनों आरोपी संगम विहार दिल्ली के रहने वाले है पुलिस ने इनके कबजे से एक पिस्टल वर चार जिन्दा कार्तूस बरामत किया है दिनाग 29 अक्टूबर 2022 की सुबह थाना दिल्ली केंट इलाके में तीन बदमाशों ने बंदुक की नौक पर फॉचिनर कार लूट की वार्दात को अंजाम दिया था पूरी घटना CCTV कैमरे में कैद हो गई थी इस घटना का वीडियो बड़ी तेजी के साथ वायरल हुआ था बदमाश इस पूरी घटना को महज दो मिनट में अंजाम देकर फरार हो गए थे वार्दात से इलाके में संसनी फैल गई थी Anti-extortion and Kidnapping Sale Crime Branch Sunlight Colony की टीम को मामले को सुझाने का काम सोपा गया राजेश देव DCP Crime ने सुशील कुमार ACP Anti-extortion and Kidnapping Sale Sunlight Colony की सुपर्विजन वै इंस्पेक्टर राजी बमल के नित्रित्व में ASI नरेश कुमार, शाम बिहारी शरंग, ASI रोहित सोलन की तालीम, HAD CONSTABL गुरुवेन्ड सिन्ग, यूनुस सोमेश पेज़प्रताप वा CONSTABL अनुझ की एक टीम का गठन किया एस आई रोहित सोलनकी और हेद कांस्टेबल गुरु वेंड सिंग ने CCTV कैमरा, प्राइम सीन का डंप डेटा, CDR वा IPDR डेटा स्कैन करने के साथ साथ लोकल इंटेलिजेंस की मदद से तीनों बदमाशों की पहचान कर ली तीनों बदमाशों की पहचान गेंस्टर प्रिंस तेवतिया, प्रकाश वा सौरब के रूप में हुई बदमाशों तक पहुचने के लिए एस आई रोहित सोलनकी और हेद कांस्टेबल गुरु वेंड सिंग ने लगभग 2500 से अधिक CDR और IPDR डेटा को खंगाला फोचिना कार लूट कर जिस रूट से बदमाशों के भागने की आशनका थी एस आई नरेश सोलनकी ने टीम के साथ उस रूट पर पढ़ने वाले सभी कॉनर्स, मल्टीपल टंस, मकानों, दोकानों, बस्टॉप और रेड लाइक पर लगे CCTV फुटेजों को खंगाला तो पता चला की वारदात को अंजाम देने वाले तीन बदमाशों में से एक बदमाश संगम विहार इलाके में कहीं छिपा हुआ है संगम विहार में छिपने वाले बदमाश की पहचान प्रकाश के रूप में हुई CCTV फुटेज में प्रकाश गैंस्टर प्रिंस तेवतिया के साथ बंदुख की नौक पर फॉचिनर कार लूटते हुए साफ दिखाई दे रहा है वारदाथ के बाद से ही प्रकाश ने अपने आपको अंडगरान उड़ कर लिया था इंस्पेक्टर राजीव बमल के पास इस बात की पुक्ता इन्फॉर्मेशन थी कि वांटेड प्रकाश संगम विहार में छुपा हुआ है लेकिन किस धर में छिपा हुआ है यह जानकारी नहीं थी टीम को यह भी पता चला कि प्रकाश ने अपनी गिरफतारी से बचने के लिए अपने पास मोबाइल फोन भी रखना बंद कर दिया है टीम के सामने सबसे बड़ी चुनोती थी प्रकाश को बिल से बाहर निकालना इसके लिए इंस्पेक्टर राजीव बमल ने एक चार्ट चली सबसे पहले फोचिन कारलूट की खबर को मिदिया से दूर किया फिर यह रूमा फैलादी क्राइम ब्रांच की टीमें अब इस मामले पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रही है एस आई रोहित सोलनकी और हैद कांस्टेवल गुरू वेंड सिंग ने संगम विहार के चप्पे-चप्पे पर मुखबिरों का जाल बिछा रखा था साथ ही क्राइम ब्रांच की टीम संगम विहार के हर एक छोटे बड़े बदमाश की एक्टिविटी और मुव्मेंट पर नजर रखे हुए थी इंस्पेक्टर राजीव बमल की चाल काम्याब हो गए फोच्यूना कार लूट की खबर कई दिनों तक मीडिया में ना आने पर प्रकाश को विश्वास हो गया कि अब मामला शांथ है मामला शांथ समझ कर प्रकाश दिल्ली छोड़ कर भागने की फिराक में जैसे ही अपने बिल से बाहर निकला हैद कांस्टेबल गुरु वेंदर सिंग को मुख बिरो से इसकी भनक लग गई दिना 11 नवंबर को मुखबिरो से हेद कांस्टेबल गुरु वेंदर सिंग को प्रकाश की सटीक एक्टिविटी और मूवमेंट की टिप मिली हेद कांस्टेबल गुरु वेंदर सिंग की इंफॉमेशन पर टीम ने संगम विहार में चापा मार कर मकान नमब बी 610 संगम विहार 29 वर्षिय प्रकाश पुत्र हरी किशन को दबोच लिया प्रकाश के पास से पुलिस को एक पिस्टल वच चार जिंदा कार्तुस बरामद हुए आरोपी ने कबूल किया कि वो अपने साथियों प्रिंस तेवतिया और सौरब के साथ दिल्ली कैंट थाना इलाके से एक फौचुना कार लूटने के संसनी केज मामले में शामिल था प्रकाश के खिलाफ पहले से ही थाना संगम विहार, हजरत निज्जा मुडवीन, अमर, कॉलोनी वर अंबेट कर नगर में अपराधिक मामले दर्ज है विमांद के दोरान प्रकाश की निशान देही पर मकान नंबर A-914, संगम विहार, निवासी, 25 वर्षिय हनी रावत, उर्फ बढ़िया, पुत्र गोपाल रावत को आश्रम चेक इलाके से दबोच लिया हनी रावत ने फॉच्यूना कार लूटने के लिए चोरी की बाइक का इंतजाम किया था यह भी दीपक पंडित वसोनु पहलवान गैन का सक्रिय सदस्य है इसके खिलाफ पहले सही थाना प्रीत विहार, वजीराबाद व इंद्रपुरी में अप्रादिक मामले दर्ज है फॉच्यूना कार लूट मामले में दर्ज एफईयर में इसका भी नाम है पूच्टाच के दोरान आरोपी प्रकाश और हनी रावत ओर्फ बढ़ी आथ ने खुलासा किया कि वे गैंस्टर राजकुमार तेवतिया के साथ दीपक पंडित वसोनु पहलवान गैन के सदस्य है डिल्ली के आया नगर के एक अन्य गैंस्टर रोहित चौधरी से हमारी दुश्मनी है गैंस्टर प्रिंस तेवतिया एक महीने की परोल पर जेल से बाहर आया था और उसे 27 अक्टूबर को जेल में सरेंडर करना था इसी दौरान तेवतिया को पता चला की गैंस्टर रोहित चौधरी गैंस्ट से जुना टकल नाम का बदमाश जमानत पर बाहर आया हुआ है टकल ने अपने मुकद्व मिवार कुनाल बच्चा के कहने पर हिरासत में 30 हजारी कोट पैसी के दोरान खारजे में तेवतिया के चेहरे पर ब्लेड से हमला किया था उन्होंने गैंक के अन्य सदस्यो भानू, हनी रावद उर्फ बड़ी आख, राकेश राका के साथ मिलकर कुनाल उर्फ टकल से बदला लेने की योजना बनाए इन्हें अपनी योजना को अन्जाम देने और कानून के शिकन जेसे बचने के लिए कार की जरूरत थी योजना के मुताबिक हनी चोरी की बाइक का इंतजाम कर गुरुग्राम के होटल में ले आया, जहां सभी ने शराब पी उसके बाद आरोपी प्रिंस टेवतिया और सौरव के साथ होटल से चोरी की मोटर साइकल पर कार की तलाश में निकले और दिल्ली के एंट 24-7 स्टोर पहुँचे बाइक सौरव चला रहा था जहां प्रिंस टेवतिया को एक फोचुनर कार दिखी प्रिंस टेवतिया वह प्रकाश ने कार चालक को पिस्टल दिखा कर धमकाया और चालक को डराने के लिए फायरिंग कर दी प्रकाश वह प्रिंस टेवतिया ने चालक से कार की चावी वह उसका मोबाइल फोन लूट लिया और चौरी की बाइक मौके पर छोड़ कर तीनों लूटी हुई फोचिनर कार लेकर फरार हो गए इसके बाद उन्होंने फोचिनर कार को कक्रोला इलाके में खड़ा कर दिया और छिप गए सौरब को क्राइम ब्रांच आर के पुरम की टीन पहले ही गिरफ़तार कर चुकी है वांटेट गैंड्स्टर प्रिंस तेवतिया को दबोचने के लिए क्राइम ब्रांच की टीमें लगातार छापे मारी कर रही है संसनी ओफ इंडिया नेटवर्क क्राइम कहीं भी और क्रिमिनल किसी भी भेश में हो सकता है। रहे हर पल चौकस और हां, क्राइम की खबरों से अपडेट रहने के लिए, संसनी ओफ इंडिया यूट्यूब चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूले। कराइगे, आपको रूफ रूफ ठेखना न भूलेंगे, संसनी ओफ इंडिया कहीं डर लूफ तो कहीं तर्थ, कहीं आत्महत्या, तो कहीं हत्या, कहीं साजिश तो कहीं रंजिश हर जरुम का करेंगे पर्दा फार ठेखे हर रोज रात साड़े दस बजी संसनी और इंडिया का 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 करेंगे इंडिया